मुख्तार अंसारी की मौत पर कृष्णानंद राय हत्याकांड में मुख्तार अंसारी के वकील रहे दीपक शर्मा ने कहा कि यह एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना है। मीडिया और सरकार का कहना है कि उनकी मौत कार्डियक अरेस्ट से हुई, लेकिन जब तक हमें पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं मिल जाती तब तक हम कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि प्रथम दृश्यता हार्ट अटैक की बात सामने नहीं आती है। ऐसा लगता है कि मौत की असली वजह यही है। हमें बस ये देखना है कि क्या जांच ईमानदारी से की जाती है। आपको बता दें, दो दिन पहले उनके वकीलों ने प्रशासन पर गंभीर आरोप लगाते हुए एक आवेदन दिया था कि उन्हें धीरे-धीरे जहर दिया जा रहा है।
देखिए, बहुत ही दुखद घटना है और ये अभी आप लोगों का या सरकार का कहना है कि हार्ट अटैक से डेथ हुई है। जब तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने नहीं आती तब तक हम कुछ ऑथेंटिकली कह नहीं सकते हैं, क्योंकि प्राइमा फेशिया ये हार्ट अटैक से डेथ लग नहीं रही है। देखिए, उसमें बहुत ज़्यादा दम है, क्योंकि दो दिन पहले भी कोर्ट के अंदर एक एप्लीकेशन लग रही है, जिसके अंदर वहां पे उनके जो लोकल लॉयर हैं उन्होंने एप्लीकेशन लगा के बहुत सीरियस एलिगेशन लगाए थे प्रशासन के ऊपर कि इनको स्लो पॉइजन दिया जा रहा है। और कहीं ना कहीं प्रशासन की और जेल प्रशासन की दोनों तरफ से जो गवर्नमेंट है वहां पे और जो प्रशासन है जेल प्रशासन, इनकी ड्यूटी बनती थी कि उसको बड़ा डीपली जाके इन्वेस्टिगेट करते और कहीं पर भी अगर ऐसा एलिगेशन आते तो इमीडिएटली सारा सराउंडिंग स्टाफ चेंज कर देना चाहिए था उनको। करीब डेढ़ दो साल पहले भी लगे थे। एक बारी उनकी वाइफ उनसे जेल में मुलाकात करने गई हुई थी, तो वहां पर उन्होंने कुछ कहा था, तो ऑल ऑफ सडन दोनों हस्बैंड वाइफ की तबीयत खराब हो गई थी बहुत सीरियस, और डॉक्टर्स ने शायद कुछ उस समय कहा था कि इनको कुछ पॉइजनस सब्सटेंस का इसके अंदर है चांसेस के भी दिया गया है, एडमिनिस्टर किया गया है ये किसी तरीके से। उसके अंदर बहुत सारी कोर्ट ने कमियां निकाली थी, अनगिनत कमियां निकाली थी, उसमें इन्वेस्टिगेशन को लेकर कमियां निकाली थी, एविडेंसेस को लेकर कमियां निकाली थी, और जिस मेथड से उनको ट्रायल पर लाया गया था, उनको प्रोसिक्यूट किया गया था, उसके अंदर क्वेश्चन मार्क्स रेज करे थे। देखिए, वो मृत्यु नहीं है, वो कत्ल हुए थे। आप देखिए, जीवा संजीव महेश्वरी की कोर्ट के अंदर होता है, मुन्ना बजरंगी का जेल के अंदर कत्ल होता है, तो एक राकेश पांडे थे शायद।